आज के वीडियो में हम IUPAC Nomenclature के बारे में बात करेंगे यह वीडियो बहुती बेसिक और कॉंसेप्स्वल होने वाला है तो वीडियो को थोड़ा सा पेसेंस रखकर सुरू से लेके अंतक देखना वीडियो का कोई भी पार्ट मिस मत करना अगर आप IUPAC के Nomenclature के कॉंसेप्स को अच्छे से समझना चाहते हो मेरा नाम है पंकश कुमार और आप देख रहे हो आपका और हमारा प्यारा सा चैनल जै हो तो चलिए सुरू करते हैं किसी भी और्गैनिक कंपाउंड का IUPAC नेमिंग करने से पहले हमें कुछ basic concept पता होने चाहिए वो basic concept क्या है वो basic concept है root word, alken, alken, alkyne, alkyne, alkyl होता क्या है और इसे लिखेंगे कैसे तो पहले हम इसके basic concept के बारे में अच्छे से समझेंगे फिर हम किसी भी और्गैनिक कंपाउंड का IUPAC नेमिंग लिखना सिखेंगे एक चीज ध्यान देना कि इसके basic concept को समझे भीना आप किसी भी और्गैनिक कंपाउंड का IUPAC नेमिंग नहीं कर पाओगे तो चलिए पहले बात करते हैं इसके basic concept के बारे में पहला concept है हमारा root word अब ये root word क्या होता है root word हमें बताता है कि किसी भी और्गैनिक कंपाउंड के main chain में कितने कारबन है यानि कि main chain कितने कारबन से मिलकर बना है अब सवाल यह आता है कि किसी भी और्गैनिक कंपाउंड के main chain में अगर 5 कारबन हो या 8 कारबन हो या 10 कारबन हो तो उसे क्या बोलेंगे तो उसके लिए मैंने पहले से ही यहाँ पर लिख लिया है ताकि हमारा थोड़ा time बचे किसी भी organic compound के main chain में अगर एक carbon हो तो उसे बोलेंगे meth दो carbon हो तो उसे बोलेंगे eth, तीन carbon हो तो उसे बोलेंगे prop उसी प्रकार से किसी भी organic compound के main chain में अगर 10 carbon हो तो उसे बोलेंगे dick एक 10 root word आपको याद होने चाहिए इसके alarmा भी होते हैं पर हमें उसकी जरूत नहीं है किसी भी board exam के preparation के लिए एक 10 root word more than sufficient है तो चलिए अब बात करते हैं दूसरा concept अलकेन के बारे में दूसरा concept है अलकेन अब यह अलकेन क्या होता है अलकेन हमें बताता है कि किसी भी organic compound में कार्बन और कार्बन के बीच में केवल और केवल single bond present होना चाहिए तो यहाँ से पहला point अलकेन का निकल के आता है कि कार्बन और कार्बन के बीच में केवल और केवल सिंगल बॉन्ड प्रेजेंट होना चाहिए दूसरा पॉइंट है कि रूट वर्ड से अलकेन को कैसे बनाएंगे तो रूट वर्ड से अलकेन को बनाने का सबसे आसान तरीका है कि root word में N को जोड़ देंगे तो हमें जो मिलेगा वो मिलेगा अलकेन आईए example के माध्यम से समझते हैं माल लिजे कि हमें एक carbon से अलकेन को बनाना है तो एक carbon का root word है meth meth में अगर हम N को जोड़ देंगे तो हमें मिलेगा methane जो की एक अलकेन है उसी प्रकार अगर हमें दो carbon से अलकेन को बनाना है तो दो carbon का root word है eth eth में अगर हम N को जोड़ देंगे तो हमें मिलेगा methane जो की एक अलकेन है उसी प्रकार अगर हम तीन carbon से अलकेन को बनाएंगे तो तीन कार्बन का root word है prop अगर हम prop में N को जोड़ देंगे तो हमें मिलेगा propane जो की एक alkane है इसी प्रकार हम बाकी कार्बन के root word से alkane को बना सकते हैं आईए अब बात करते हैं alkane के तीसरे point के बारे में alkane का तीसरे point है alkane का general formula alkane का general formula है CnH2n plus 2 जहां पर यन बताता है number of carbon यानि की carbon की संख्या कितनी है आईए अब बात करते हैं कि इस formula का यूज़ करके किस तरीके से किसी भी alkane का formula find out करते हैं मान लीजिए कि हमें propane का formula find out करना है तो हमें इसके root word पे focus करना है इसमें root word क्या है prop जो की बताता है कि 3 carbon का root word है n हमें बताता है कि carbon और carbon के वीच में kevel और kevel single bond present है तो prop बताता है carbon की संख्या 3 है यानि कि n की value आ गई 3 अब यह जो value आई है इससे इस formula में put करो तो हमें क्या मिलेगा C3H2 into n की जगे पे रखेंगे 3 plus 2 तो यह आ जाएगा C3H8 यानि कि propane का formula आ जाएगा C3H8 इसे molecular formula भी कहते हैं प्रोपेन को एक और तरीके से लिख सकते हैं वो तरीका है CS3, CS2, CS3 और इस तरीके को structural formula कहते हैं फिलाल के लिए आप बस इतना याद रखो कि propane को इस तरीके से भी लिख सकते हैं और इस तरीके को structural formula कहते हैं इसके उपर मैं एक detail video बनाऊंगा जिसमें मैं बताऊंगा कि किस तरीके से किसी भी organic compound का structural formula लिखते हैं आईए एक और example लेते हैं और समझते हैं कि इस formula का यूज़ करके किस तरीके से किसी भी alkaline का formula find out करते हैं मान लीजिए कि हमें butane का formula find out करना है तो हमें इसके root word पे focus करना है इसमें root word क्या है but जो कि बताता है कि 4 carbon का root word है एन हमें बताता है कि carbon और carbon के बीच में केवल और केवल single bond present है तो but हमें बताता है कि number of carbon कितने हैं 4 यानि कि एन की value आ गई 4 अब यह जो value आई है इससे इस formula में put करो तो क्या आ जाएगा C4H2 into 4 plus 2 यानि कि यह आ जाएगा C4H10 यानि कि butane का formula आ जाएगा C4H10 butane को एक और तरीके से लिख सकते हैं वो तरीका है CH3, CH2, CH2, CH3 और इस तरीके को structural formula कहते हैं तो आपको alkane के बारे में यह 3 point याद रखना है पहला point alkane होता क्या है दूसरा point root word से alkane को कैसे बनाते हैं तीसरा point इस formula का यूज़ करके किस तरीके से किसी भी alkane का formula find out करते हैं तो चलिए अब बात करते हैं तीसरे concept alkane के बारे में तीसरा concept है alkane अब यह alkane क्या होता है alkane हमें बताता है कि किसी भी organic compound में carbon और carbon के बीच में कम से कम एक double bond होना चाहिए तो यहाँ से पहला point alkane का निकल के आता है कि carbon और carbon के बीच में कम से कम एक double bond होना चाहिए दूसरा point है कि root word से alkane को कैसे बनाएंगे तो root word से alkane को बनाने का सबसे आसान तरीका है कि root word में in को जोड़ देंगे तो हमें जो मिलेगा ओ मिलेगा alkane आईए example के माद्यम से समझते हैं मान लीजे कि हमें दो carbon से alkane को बनाना है तो दो carbon का root word है इत इत में अगर हम इनको जोड़ देंगे तो हमें मिलेगा इतहीन जो की एक alkane है उसी प्रकार अगर हमें तीन carbon से alkane को बनाना है तो तीन carbon का root word है प्रॉप और अगर हम प्रॉप में इनको जोड़ देंगे तो हमें मिलेगा प्रॉपीन जो की एक alkane है इसी प्रकार अगर हमें चार कार्बन से alkane को बनाना हो तो चार कार्बन का root word है ब्यूट और अगर हमें ब्यूट में इनको जोड़ देंगे तो यह हो जाएगा ब्यूटीन जो की एक alkane है इसी प्रकार हम बाकी कार्बन के root word से alkane को बना सकते हैं आईए अब बात करते हैं alkane के तीसरे point के बारे में alkane का तीसरा point है alkane का general formula formula alkane का general formula है CNH2N जहां पर यन बताता है number of carbon यानि की carbon की संख्या कितनी है आईए अब बात करते हैं इस formula का use करके किस तरीके से किसी भी alkane का formula find out करते हैं मान लीजिए कि हमें propene का formula find out करना है तो हमें इसके root word फे focus करना है इसमें root word क्या है प्रोप जो की बताता है कि 3 carbon का root word है इन बताता है कि carbon और carbon के बीच में कम से कम एक double bond है तो प्रोप हमें बताता है कि number of carbon कितने है 3 यानि कि यन की value आ गई 3 अब ये जो value आई है इससे इस formula में put करो तो क्या आ जाएगा c3 h2 into 3 equal to हो जाएगा c3 h6 यानि कि प्रोपीन का formula आ जाएगा c3 h6 प्रोपीन को एक और तरीके से लिख सकते हैं वो तरीका है c h2 double bond c h c h3 और इस तरीके को structural formula कहते है एक और example लेते हैं और समझते हैं कि इस formula का यूज़ करके किस तरीके से किसी भी alkin का formula find out करते हैं मान लिजे कि हमें butine का formula find out करना है तो हमें इसके root word पे focus करना है इसमें root word क्या है? but जो की बताता है कि 4 carbon का root word है इन हमें बताता है कि carbon और carbon के बीच में कम से कम एक double bond है तो root हमें बताता है कि number of carbon कितने हैं? 4 यानि कि n की value आगई 4 अब यह जो value आई है इससे इस formula में put करो तो क्या आजाएगा? C4H2 into 4 यह आजाएगा C4H8 यानि की butine का formula आजाएगा C4H8 butine को एक और तरीके से लिख सकते हैं वो तरीका है CH2 double bond CH CH2 CH3 और इस तरीके को structural formula कहते हैं तो आपको alken के बारे में तीन point याद रखना है पहला point alken होता क्या है दूसरा point root word से alken को बनाते कैसे है तीसरा point a formula इस formula का यूज करके किस तरीके से किसी भी alken का formula find out करते हैं तो चलिए अब बात करते हैं चौथे concept alkyne के बारे में चौथा concept है alkyne अब अलकाइन क्या होता है alkyne हमें बताता है कि किसी भी organic compound में carbon और carbon के बीच में कम से कम एक triple bond होना चाहिए यानि कि यहां से पहला point alkyne का निकल के आता है कि carbon और carbon के बीच में कम से कम एक triple bond होना चाहिए दूसरा point है कि root word से alkyne को कैसे बनाएंगे तो root word से alkyne को बनाने का सबसे आसान तरीका है root word में आइन को जोड देंगे तो हमें जो मिलेगा वो मिलेगा alkyne आईए example के माद्यम से समझते हैं मान लीजिए कि हमें दो carbon से alkyne को बनाना है तो दो carbon का root word है एथ एथ में अगर हम आइन को जोड देंगे तो यह हो जाएगा इथाईन जो कि एक alkyne है उसी प्रकार अगर हमें तीन carbon से alkyne को बनाना है तो तीन carbon का root word है prop और अगर हम prop में आईन को जोड देंगे तो यह हो जाएगा propine जो कि एक alkyne है उसी प्रकार अगर हमें चार carbon से alkyne को बनाना हो तो चार carbon का root word है but और अगर हम but में आईन को जोड देंगे तो यह हो जाएगा butine जो कि एक alkyne है इसी प्रकार हम बाकी carbon के root word से alkyne को बना सकते हैं आईए अब बात करते हैं alkyne के तीसरे point के बारे में alkyne का तीसरा point है alkyne का general formula for formula alkyne का general formula है cn h2n-2 जहां पर यन बताता है number of carbon यानि की carbon की संख्या कितनी हैं आईए अब बात करते हैं कि इस formula का यूज करके किस तरीके से किसी भी alkyne का formula find out करते हैं मान लीजिए कि हमें propine का formula find out करना है तो हमें इसके root word पे focus करना है इसमें root word क्या है फ्रोप जो की बताता है कि तीन carbon का root word है आईन हमें बताता है कि carbon और carbon के बीच में कम से कम एक triple bond है तो प्रोप हमें बताता है कि number of carbon कितने हैं तीन यानि की यन की value आगई 3 अब यह जो value आई यह इससे इस formula में put करो तो क्या आजाएगा C3H2 into 3 minus 2 तो यह आजाएगा C3H4 यानि की प्रोपाइन का formula आजाएगा C3H4 प्रोपाइन को एक और तरीके से लिख सकते हैं वो तरीका है CH triple bond C CH3 और इस तरीके को structural formula कहते हैं एक और example लेते हैं और समझते हैं कि इस formula का यूज़ करके किस तरीके से किसी भी alkyne का formula find out करते हैं मान लीज़े कि हमें butine का formula find out करना है तो हमें इसके root word पे focus करना है इसमें root word क्या है? but जो की बताता है कि 4 carbon का root word है तो but हमें बताता है कि number of carbon कितने है? 4 यानि कि यन की value आ गई 4 अब ये जो value आई है इससे इस formula में put करो तो क्या आ जाएगा? c4 h2 into 4 minus 2 equal to आ जाएगा c4 h6 यानि कि due time का formula आ जाएगा c4 h6 due time को एक और तरीके से लिख सकते हैं वो तरीका है c h triple bond c c c c c c c c c और इस तरीके को structural formula कहते हैं तो आपको alkyne के बारे में तीन point याद रखना है पहला point alkyne होता क्या है? दूसरा point root word से alkyne को कैसे बनाते हैं? तीसरा point a formula इस formula का use करके किस तरीके से किसी भी alkyne का formula find out करते हैं? आइए अब बात करते हैं पाच्वा concept alkyl के बारे में पाच्वा concept है हमारे पास alkyl अब ये alkyl क्या होता है? अगर हम alkyne से एक hydrogen को निकाल लें यानि कि अगर alkyne से एक hydrogen replace हो जाए तो हमें जो मिलता है वो मिलता है alkyl यहां से हमारा पहला point alkyl का निकल के आता है कि अगर हम alkyne से एक hydrogen निकाल लें तो हमें मिलता है alkyl दूसरा point है कि root word से alkyl को कैसे बनाएंगे? तो root word से alkyl को बनाने का सबसे आसान तरीका है कि root word में yl को जोड़ देंगे तो हमें जो मिलेगा वो मिलेगा alkyl आईए एक्जामपल के माद्यम से समझते हैं कि root word से alkyl को कैसे बनाएंगे? मान लीजिए कि एक carbon से हमें alkyl को बनाना है तो एक carbon का root word है math अगर हम math में yl को जोड़ देंगे तो हमें मिलेगा methyl उसी प्रकार अगर हमें 2 carbon से alkyl को बनाना है तो 2 carbon का root word है एथ एथ में अगर हम yl को जोड़ देंगे तो हमें मिलेगा इथाईल उसी प्रकार अगर हमें 3 carbon से alkyl को बनाना है तो 3 carbon का root word है prop प्रोप में अगर हम yl को जोड़ देंगे तो हमें मिलेगा प्रोपाईल यानि कि हम इसी प्रकार से हम बाकी carbon के root word से alkyl को बना सकते हैं एक चीज और ध्यान देना कि organic chemistry में alkyl को r से denote किया जाता है यानि कि organic chemistry में जहां भी r लिखा हो तो आप समझ जाएए कि वो alkyl दिया हुआ है alkyl का तीसरा point है alkyl का general formula alkyl का general formula है cn h2n प्लस 1 जहां पर n बताता है number of carbon यानि कि carbon की संख्या कितनी है आईए कुछ example के माद्यम से समझते हैं कि alkyl को लिखते कैसे है तो पहला example है ch4 यानि कि methane अगर हम ch4 में से एक hydrogen को निकाल देंगे तो यह बन जाएगा ch3 यानि कि methane उसी प्रकार अगर हम c2h6 यानि कि methane में से एक hydrogen को निकाल देंगे तो यह बन जाएगा c2h5 यानि कि methane उसी प्रकार अगर हम C3H8 यानि की प्रोपेन में से एक हाइडोजन को निकाल देंगे तो यह बन जाएगा C3H7 यानि की प्रोपाईल इसी तरीके से हम अलकेन से अलकाईव को लिख सकते हैं अगर आप यहां तक सारे basic concept समझ गए हो तो अब आप ready हो IUPAC की nomenclature की concept को समझने के लिए अब बात करेंगे IUPAC के rules के बारे में किसी भी organic compound का IUPAC नाम लिखने से पहले हमें IUPAC के कम से कम एक 5 rules पता होने चाहिए हमारे पास IUPAC का पहला rules है कि हमें सबसे पहले सबसे लंबी carbon की chain का selection करने के बाद IUPAC का दूसरा rules है कि हमें उस chain का numbering करना है लेकिन numbering इस प्रकार से करना है कि सबसे कम number functional group को मिले फिर उसके बाद triple bond double bond को फिर उसके बाद branch को सबसे लंबी carbon की chain का selection करने के बाद सबसे लंबी carbon की chain का numbering करने के बाद तीसरा rules आता है IUPAC का format लिखेंगे कैसे तो सबसे पहले branch को लिखेंगे फिर उसके बाद ring को लिखेंगे फिर उसके बाद root word को लिखेंगे हमने जो chain select किया है उस chain में कितने carbon है उस carbon का root word क्या है फिर उसके बाद single bond, double bond, triple bond का नाम लिखेंगे यानि की A नायगा की E नायगा की I नायगा फिर उसके बाद functional group को लिखेंगे एक चीज ध्यान देना की जब भी किसी भी organic compound का IUPAC नाम लिखोगे आप तो आप हमेशा इसी format को follow करोगे पहले branch को लिखोगे, फिर ring को लिखोगे, फिर root word को लिखोगे फिर single bond, double bond, triple bond का नाम लिखोगे, फिर functional group का नाम लिखोगे मान लिजे कि अगर branch नहीं दिया है तो नहीं लिखोगे मान लिजे कि functional group नहीं दिया है तो उसे नहीं लिखोगे लेकिन आप जब भी नाम लिखोगे आप इसी format को follow करोगे ठीक है, त्यानी की जो दिया रहेगा उसे लिखोगे जो नहीं दिया रहेगा उसे नहीं लिखोगे IUPAC का चौथा रूस है कि अगर दो या दो से अधिक branch आ जाए किसी भी organic compound में तो हमें उसका नाम लिखते समय alpha vertical order को follow करना है IUPAC का पाँच्वा रूस है कि अगर दो या दो से अधिक same branch आ जाए तो हमें उसका नाम लिखने से पहले diet, tri, tetra का यूज करना है तो किसी भी organic compound का IUPAC नाम लिखने से पहले आपको IUPAC के कम से कम ये 5 रूस पता होने चाहिए अब तक अगर आप IUPAC के rules और alkyne, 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 alkyl और roots के concept अच्छे से समझ गए हो तो अब आप ready हो किसी भी organic compound का IUPAC naming करने के लिए दो और छोटी छोटी चीजे हमें समझना है आईए उसके बारे में भी बात कर लेते हैं फिर हम one by one करके alkyne, alkyne, alkyne और functional group का IUPAC naming करना सीखेंगे पहला point जो हमें समझना है वो है branch branch क्या होता है और branch में आता क्या-क्या है आईए समझते हैं सबसे लंबी carbon की change select करने के बाद जो बच जाता है उसे कहते हैं branch अब branch में आता क्या-क्या है branch में आता है methyl, ethyl, propyl, butyl यानि की alkyl वाला group दूसरा है NO2 यानि की nitro NH2 यानि की amino CL यानि की chloro BR यानि की bromo I यानि की iodo F यानि की floro OR यानि की alkoxy group और phenyl group इस सबी चीजें branch में आती हैं दूसरा point है carbon की valency carbon की valency होती है चार जब भी आपको carbon की valency को fill करना हो तो आप हमेशा hydrogen से fill करोगे इन्ही सबी concept को ध्यान में रखते हुए चलिए हम सुरू करते हैं IUPAC naming करना किसी भी organic compound का तो पहले हम start करेंगे alcan से बात करेंगे alcan के IUPAC naming के बारे में किसी भी organic compound का IUPAC naming करने के लिए आपको IUPAC के वो 5 rules याद होने चाहिए जिन में से मैं starting के तीन rules यहाँ पर लिख लिया हूँ क्योंकि इनका use बार बार होगा तो चलिए example के मादिम से समझते हैं कि किस तरीके से किसी भी alcan का IUPAC name लिखते हैं हमारे पास पहला example कुछ इस तरीके का दिया हुआ है CH3 CH2 CH2 CH3 हमें इसका नाम लिखना है तो नाम लिखने के लिए IUPAC का पहला rules लगाएंगे IUPAC का पहला rules है longest chain का selection करना इस organic compound में सबसे लंबी carbon की chain यही वाली है IUPAC का दूसरा rules लगाएंगे सबसे लंबी carbon की chain का selection करने के बाद दूसरा rules है numbering आप इस side से जब numbering करोगे तो 1, 2, 3, 4 आप इस side से भी numbering कर सकते हो 1, 2, 3, 4 लेकिन numbering करते समय इस बात का ध्यान रखना होता है कि functional group, triple bond, double bond branch अगर present हो तो उसे कम number मिलना चाहिए ध्यान से देखोगे तो इस organic compound में ना तो functional group है ना तो triple bond है ना तो double bond है ना ही branch है तो जब भी functional group, triple bond, double bond या branch present ना हो तो आप numbering किसी भी side से कर सकते हो तो इस case में आप numbering किसी भी side से कर सकते हो हमने सबसे लंबी carbon की chain का selection कर लिया हमने numbering भी decide कर ली कि किस side से numbering करना है अगला rules है format लिखेंगे कैसे तो पहले branch को लिखेंगे इस organic compound में एक भी branch नहीं है तो नहीं लिखेंगे फिर उसके बाद है ring ring यानि कि cyclic ring उगरक इस तरीके का structure उगरक होगा तो इस organic compound में एक भी cyclic ring नहीं है तो नहीं लिखेंगे उसके बाद है number of carbon हमने जो chain select किया है उसमें कितने carbon है चार carbon को क्या लिखते है ब्यूट फिर उसके बाद है triple bond, double bond, single bond का नाम हमने जो chain select किया है उसमें सभी के सभी single bond है और single bond को क्या लिखते है N उसके बाद functional group इस organic compound में एक भी functional group नहीं है तो नहीं लिखेंगे यानि कि इस organic compound का IUPAC नाम आ जायेगा ब्यूटेन एक चीज ध्यान देना कि जब भी किसी भी organic compound का IUPAC नाम लिखेंगे तो आपको इसी sequence को follow करना है और जब भी आप उसका नाम लिखेंगे तो आप इसी format को follow करोगे दूसरा example लेते हैं और अच्छे से समझते हैं दूसरा example हमारे पास कुछ इस तरीके का दिया हुआ है CS3 CH CS3 CS2 CS2 CS3 हमें इसका IUPAC नाम लिखना है तो IUPAC नाम लिखने के लिए IUPAC का पहला rules लगाएंगे पहला rules है longest chain का selection करना इस organic compound में सबसे लंबी carbon की chain ये वाली है सबसे लंबी carbon की chain select करने के बाद जो बच जाता है वो बन जाता है branch यानि कि CS3 हमारा एक branch है जब हम इस side से numbering करेंगे तो 1, 2, 3, 4, and 5 आप इस side से भी numbering कर सकते हो 1, 2, 3, 4, and 5 लेकिन numbering करते समय इस बात का ध्यान रखना होता है कि functional group, triple bond, double bond branch को कम number मिलना चाहिए तो यहाँ पर एक branch है जब हम इस side से जा रहे हैं तो branch को 2 number मिल रहा है और जब इस side से आ रहे हैं तो branch को 4 number मिल रहा है तो किस side से कम number मिल रहा है इस side से यानि कि हम numbering इस side से करेंगे ना कि इस side से करेंगे हमने longest chain का selection कर लिया हमने numbering भी decide कर लिए कि किस side से numbering करेंगे अगला है format लिखेंगे कैसे तो पहले branch को लिखेंगे branch क्या है CS3 जिसे हम methyl बोलते हैं कितने number पे है दो number पे तो two methyl अब branch नहीं है इसमें इसके बाद ring इसमें ring नहीं है तो नहीं लिखेंगे अगला है number of carbon हमने जो chain select किया है उसमें कितने carbon है पांच पांच carbon को क्या बोलते है पेंट अगला है triple bond, double bond, single bond का नाम हमने जो chain select किया है उसमें सभी के सभी single bond है और single bond को क्या बोलते है एन उसके बाद है functional group हमारे इस organic compound में एक भी functional group नहीं है तो नहीं लिखेंगे यानि कि इस organic compound का IUPAC नाम आ जाएगा 2-methyl-pentane तीसरा example लेते हैं और अच्छे से समझते हैं Example number 3 हमारे पास कुछ इस तरीके का दिया हुआ है CH3, CH, CH3, CH, NO2, CH2, CH3 हमें इसका IUPAC नाम लिखना है तो IUPAC नाम लिखने के लिए IUPAC का पहला rules लगाएंगे पहला rules है longest chain का selection करना इस organic compound में सबसे लंबी carbon की chain ये वाली है carbon की chain select करने के बाद जो बच जाता है वो बन जाता है हमारा branch यानि कि यहाँ पर दो branch है NO2 यानि नाइट्रो, CH3 यानि की मिथाई सबसे लंबी carbon की chain select करने के बाद IUPAC का दूसरा rules लगाएंगे numbering अगर हम इस side से numbering करते हैं तो 1, 2, 3, 4 and 5 आप इस side से भी numbering कर सकते हो 1, 2, 3, 4 and 5 लेकिन numbering इस प्रकार से करना होता है कि functional group, triple bond, double bond, branch को कम number मिलना चाहिए यहाँ पर 2 branch है CS3, NO2 अगर हम इस side से जाते हैं तो CS3 को 2 number मिल रहा है और NO2 को 3 number मिल रहा है अगर हम इस side से जाते हैं तो NO2 को 3 number मिल रहा है और CS3 को 4 number मिल रहा है तो किस side से कम number मिल रहा है इस side से यानि कि हम इस side से numbering करेंगे न कि इस side से numbering करेंगे कभी doubt हो तो इन दोनों number को जोड़ लो 2 और 3 को जोड़ोगो तो 5 आएगा 3 और 4 को जोड़ोगो तो 7 आएगा किस side से number कमा रहा है इस side से तो हम इस side से numbering करेंगे हमने सबसे लंबी carbon की chain का selection कर लिया हमने numbering भी decide कर ली कि किस side से हमें numbering करना है तो IUPAC का तीसरा rules है format लिखेंगे कैसे तो पहले branch को लिखेंगे लेकिन यहाँ पर दो branch है तो IUPAC का चौथा rules हमने देखा था कि जब भी दो या दो से अधिक branch आ जा जाए तो हमें alphabetical order को follow करना होता है alphabetically methyl पहले आएगा नाइट्रो बाद में आएगा तो जब भी हम नाम लिखेंगे तो branch में इन दोनों का नाम पहले लिखेंगे पहले methyl को लिखेंगे फिर नाइट्रो को लिखेंगे तो इसका नाम क्या आ जाएगा दो पे methyl है तो 2, methyl और 3 पे नाइट्रो है 3, नाइट्रो तो अभी तक हमने सिर्फ branch को लिखा है सारी branch हमारी खतम हो गई methyl और नाइट्रो उसके बाद ring इस organic compound में एक भी ring नहीं है तो नहीं लिखेंगे उसके बाद number of carbon हमने जो chain select किया है उसमें कितने carbon है 5, 5 carbon को क्या बोलते है पेंट्रो फिर उसके बाद है triple bond, double bond, single bond का नाम हमने जो chain select किया है उसमें सभी के सभी single bond है और single bond को क्या लिखते है एन फिर उसके बाद है functional group इस organic compound में एक भी functional group नहीं है तो नहीं लिखेंगे यानि कि इस organic compound का नाम आ जाएगा 2-methyl-3-nitro-pentane एक चीज़ ध्यान देना कि जब भी किसी भी organic compound का नाम लिखोगे तो number और later के बीच में dash होना चाहिए और later और number के बीच में dash होना चाहिए नेक्स एक्जामपल लेते हैं और अच्छे से समझते हैं एक्जामपल number 4 हमारे पास कुछ इस तरीके का दिया हुआ है हमें इस organic compound का नाम लिखना है तो नाम लिखने के लिए हमें IPAC का पहला रूस लगाना है पहला रूस है longest carbon की chain का selection करना इस organic compound में सबसे लंबी carbon की chain ये वाली है सबसे लंबी carbon की chain select करने के बाद जो बच जाता है वो बन जाता है branch यानि कि इस case में हमारे पास दो branch है BR यानि की bromine, CL यानि की chlorine सबसे लंबी carbon की chain select करने के बाद अगला point आता है numbering का अगर हम इस side से numbering करते हैं तो 1, 2, 3, 4 अगर हम इस side से numbering करते हैं 1, 2, 3, 4 लेकिन numbering इस प्रकार से करना होता है कि functional group, triple bond, double bond, branch को कम number मिलना चाहिए अगर हम इस side से numbering करते हैं तो BR को 2 number मिल रहा है और CL को 3 number मिल रहा है यानि कि branch की position same आ रही है जो alphabet कली पहले आएगा उस side से हम numbering को preference देंगे तो यहाँ पर BR alphabet कली पहले आ रहा है तो हम इस side से numbering को preference देंगे न कि इस side से हमने सबसे लंबी कारबन की chain का selection कर लिया हमने यह भी decide कर लिया कि किस side से हम numbering करेंगे अगला है format लिखेंगे कैसे तो पहले branch को लिखेंगे यहाँ पर दो branch है BR और CR तो alphabetical order को follow करना है जब भी दो या दो से अधिक branch आ जाए तो bromine पहले आएगा alphabetically और chlorine बाद में आएगा bromine कितने position पे है दो तो 2 ब्रोमो 3 पे है chlorine तो 3 ब्रांच खतम उसके बाद ring इस organic compound में ring नहीं है तो नहीं लिखेंगे अगला है number of carbon कितने carbon है चार चार carbon को क्या लिखते है ब्यूट फिर उसके बाद triple bond, double bond, single bond का नाम हमने जो chain select किया है उसमें सभी के सभी single bond है और single bond को लिखते है n फिर उसके बाद है functional group इसमें एक भी functional group नहीं है तो नहीं लिखेंगे यानि कि इस organic compound का नाम आ जाएगा 2-bromo-3-clorobutane एक चीज ध्यान देना कि जब भी दो या दो से अधिक ब्रांच आ जाए तो हमें उसका नाम लिखने के लिए alphabetical order को तो follow करना ही है लेकिन जब भी दो या दो से अधिक ब्रांच आ जाए और उनकी position से मा जाए तब भी हमें उनकी numbering को decide करने के लिए भी alphabetical order को follow करना है और example लेते हैं और अच्छे से समझते हैं Example number 5 हमारे पास कुछ इस तरीके का दिया हुआ है CH3, CH2, CH, CH3, CH, CH3, CH3 हमें इसका IUPAC नाम लिखना है तो नाम लिखने के लिए सबसे पहला rule होता है IUPAC का सबसे लंबी carbon की chain का selection करना होता है इस organic compound में सबसे लंबी carbon की chain ये वाली है carbon की chain select करने के बाद जो बच जाता है वो बन जाता है branch यानि कि यहाँ पर दो branch है और दोनों branch same है carbon की chain select करने के बाद अगला point आता है numbering का अगर हम इस side से numbering करते हैं तो 1, 2, 3, 4, and 5 अगर हम इस side से numbering करते हैं तो 1, 2, 3, 4, and 5 numbering इस प्रकार से करना होता है कि branch, double bond, triple bond, functional group को कम number मिलना चाहिए अगर हम इस side से numbering करते हैं तो इस वाली branch को 3 number मिल रहा है और इस वाली branch को 4 number मिल रहा है अगर हम इस side से numbering करते हैं तो इस वाली branch को 2 number मिल रहा है और इस वाली branch को 3 number मिल रहा है किस side से कम number मिल रहा है इस side से यानि कि इस side वाली को preference देंगे न कि इस side वाले को preference देंगे कभी doubt आये तो इन दोनों को जोल लो जो number कम आएगा उस side वाले को preference देंगे हमने chain भी select कर लिया हमने numbering भी decide कर लिया कि किस side से numbering करेंगे उसके बाद आगला point आता है format का की लिखेंगे कैसे पहले branch को लिखेंगे लिखिन यहाँ पर दो branch है और दोनों branch सेम है तो हमने IPAC के पाँचवे rules में देखा था कि जब भी दो या दो से अधिक branch सेम आ जाए तो उसका नाम लिखते समय डाई, ट्राई, टेटरा का यूश करते हैं तो हम इस side से जा रहे हैं तो दो नमबर पे और तीन नमबर पे methyl सेम branch जा रहा है तो आएगा डाई जब दो बार है तो डाई तीन बार होता तो ट्राई तो डाई क्या है इसका नाम? methyl branch खतम उसके बाद ring ring नहीं है तो नहीं लिखेंगे next है number of carbon हमने जो chain select किया है उसमें कितने carbon है? 5, 5 carbon को लिखते हैं paint फिर उसके बाद है triple bond, double bond, single bond का नाम हमने जो chain select किया है उसमें सभी के सभी single bond है और single bond को n लिखते हैं फिर उसके बाद है functional group इस organic compound में एक भी functional group नहीं है तो नहीं लिखेंगे यानि कि इस organic compound का नाम आ जाएगा 2,3 dimethyl pentane तो I hope आपको समझ में आ रहा होगा कि किस तरीके से alcan का IUPAC naming करते हैं next example लेते हैं और अच्छे से समझते हैं example number 6 हमारे पास कुछ इस तरीके का दिया हुआ है CS3, CS2, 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 CS3 हमें इसका IUPAC नाम लिखना है तो जब भी इस तरीके का organic compound आ जाए और उसका IUPAC नाम लिखना हो तो चेक करो कि जो भी carbon ऊपर नीशे कुछ दिया है तो क्या उस carbon को आप एक CD chain में लिख पा रहे हो की नहीं तो देखो मैं इस carbon को एक CD chain में लिख पा रहा हूँ पहले मैं CS2 को लिख रहा हूँ CS2, CS2, CS2 जो कि पहले से एक CD chain में दिया हुआ अब मैं CS3 को एक CD chain में ऐसे भी लिख सकता हूँ और CS3 को मैं यहाँ पर भी लिख सकता हूँ यानि कि इस पूरे organic compound को मैं एक CD chain में लिख सकता हूँ तो अगर आप class 10 में हो या basic कर रहे हो तो मैं यहीं बोलूँगा कि आप उस organic compound को पहले एक CD chain में लिख कर फिर उसका IPC नाम लिखो ताकि wrong करने के chance कम हो जाए अगर आपकी command अच्छी हो तो आप सिधा कर सकते हो अब आप इसका IPC नाम लिख सकते हो इसका IPC नाम आएगा pen10 इसी तरीके का एक और question देखते हैं question number 7 मान लिजे कि CS3, CS2, CS2 और CS3 दिया हुआ है हमें इसका IPC नाम लिखना है तो चेक करो कि क्या मैं उपर वाले carbon को नीचे वाले carbon को सीधी chain में लिख सकता हूँ तो देखो पहले मैं CS2, CS2 को लिख रहा हूँ CS2, CS2 इस वाले carbon को मैं ऐसे करके लिख सकता हूँ और इस वाले carbon को मैं ऐसे करके लिख सकता हूँ यानि कि इस organic compound को मैं एक सीधी chain में लिख सकता हूँ तो बेटर यही है कि इस organic compound का नाम लिखने की वज़ा है पहले सीधी chain में लिख लो फिर उसका IPC naming करो अगर आप basic सीख रहे हो आपको समझ में नहीं आ रहा तब ऐसा करो अगर आपकी command अच्छी है तो आप direct कर सकते हो इसका नाम आयेगा IPC name butane तो I hope आपको समझ में आया होगा कि किस तरीके से किसी भी alcan का IPC naming करते हैं मैं आपको कुछ homework question दे दे रहा हूँ वीडियो के comment box में comment करके बताना कि उसका IPC naming क्या होगा अगर आपका alcan का IPC naming का concept अच्छे से समझ में आ गया हो तो ए आपके लिए 5 homework question है homework question कहो या practice question कहो वीडियो के comment box में comment करके बताना कि इसका IPC naming क्या होगा अब बात करेंगे alcan और alcan के IPC naming के बारे में alcan और alcan का IPC naming करने से पहले पहले हम alcan और alcan के कुछ note point देख लेते हैं हमारे पास पहला note point है कि अगर double bond और triple bond की position same आ जाए numbering करते समय तो हम preference double bond को देंगे दूसरा note point है हमारे पास कि अगर double bond और triple bond की position same ना आए numbering करते समय तो हम preference उसे देंगे जो पहले आएगा अगर double bond पहले आएगा तो हम double bond को preference देंगे अगर triple bond पहले आएगा तो हम triple bond को preference देंगे तीसरा note point है हमारे पास कि अगर दो या दो से ज़्यादा double bond या triple bond एक ही organic compound में आ जाए तो हमें उसका नाम लिखते समय ब्यूटा, पेंटा, हेक्सा करके लिखना है यानि कि अगर 4 carbon की chain है तो ब्यूट न लिखके ब्यूटा लिखेंगे अगर 5 carbon की chain है तो पेंट न लिखके पेंटा लिखेंगे अगर 6 carbon की chain है तो हेक्स न लिखकर हेक्सा लिखेंगे जब भी आप alkyne और alkyne का IPAC naming करोगे आपको ए तीन note point याद होने चाहिए तो चलिए कुछ एक्जामपल लेते हैं और समझते हैं कि किस तरीके से alkyne और alkyne का IUPAC naming करेंगे हमारे पास पहला एक्जामपल कुछ इस तरीके का दिया हुआ है CH2 double bond CH CH2 C triple bond CH हमें इसका IUPAC नाम लिखना है तो IUPAC नाम लिखने के लिए सबसे पहले सबसे लंबी कार्बन की chain चुनेंगे सबसे लंबी कार्बन की chain चुनने के बाद हमें उसका numbering करना होता है अगर हम इस side से numbering कर रहे हैं तो 1, 2, 3, 4 and 5 अगर हम इस side से जा रहे हैं तो एक number पे double bond आ रहा है अगर हम इस side से आ रहे हैं तो एक number पे triple bond आ रहा है तो हमने alkin और alkin के note point में देखा का कि अगर numbering करते समय double bond और triple bond की position सेम आये तो double bond को preference देना होता है यानि कि हम numbering इस side से करेंगे न कि इस side से तो हमने सबसे लंबी carbon की chain select कर लिया हमने numbering भी decide कर लिया कि किस side से numbering करेंगे तीसरा point है format लिखेंगे कैसे सबसे पहले branch को लिखेंगे इसमें branch नहीं है तो नहीं लिखेंगे फिर उसके बाद ring को लिखेंगे, इसमें ring नहीं है तो नहीं लिखेंगे फिर उसके बाद number of carbon, इस chain में 5 carbon है और 5 carbon को pen लिखते हैं फिर उसके बाद triple bond, double bond, single bond का नाम, यहाँ पर double bond भी आया है, single bond भी आया है और triple bond भी आया है, तो जब भी double bond, triple bond के साथ finger bond भी आया है आपको single bond का नाम नहीं लिखना होता है। अब सवाल यह आता है कि double bond को पहले लिखा जाए या triple bond को पहले लिखा जाए। तो देखो double bond को in लिखते हैं और triple bond को in लिखते हैं। तो alphabetically double bond पहले आता है as compared to triple bond के। यानि कि double bond को पहले लिखेंगे। तो हम इस side से जा रहे हैं, तो इस side से एक number पे double bond आ रहा है, हम इस side से जा रहे हैं तो 4 number पे triple bond आ रहा है, एक चीज ध्यान देना कि इस वाले word का last वाला letter और इस वाले word का पहला वाला letter अगर A, E, I, O, U, Y में से आए तो आपको इस वाले word का last वाला letter cut कर देना होता है, तो इसके बाद functional group को लिखेंगे इसने functional group नहीं है तो नहीं लिखेंगे यानि कि इस organic compound का IUPAC नाम आ जाएगा paint 1 in 4 iron कुछ और example लेते हैं और अच्छे से समझते हैं example number 2 हमारे पास कुछ इस तरीके का दिया हुआ है CH2 double bond CHC triple bond C CH3 हमें इसका IUPAC नाम लिखना है तो IUPAC नाम लिखने के लिए सबसे पहले सबसे लंबी कार्बन की chain चुनेंगे सबसे लंबी कार्बन की chain चुनने के बाद हमें उसका numbering करना होता है अगर हम इस side से numbering कर रहे हैं तो 1,2,3,4 and 5 अगर हम इस side से numbering कर रहे हैं तो 1,2,3,4 and 5 जब हम इस side से जा रहे हैं तो एक number पे double bond आ रहा है जब हम इस side से आ रहे हैं तो 2 number पे triple bond आ रहा है तो हमने alkin और alkin के note point में देखा था कि अगर numbering करते समय double bond पहले आएगा तो double bond को preference देंगे अगर triple bond पहले आएगा तो triple bond को preference देंगे इस case में double bond पहले आ रहा है यानि कि हम numbering इस side से करेंगे ना कि इस side से हमने chain select कर लिया हमने numbering भी decide कर लिया कि कि side से numbering करेंगे तीसरा point है format लिखेंगे कैसे तो सबसे पहले branch को लिखेंगे इसमें branch नहीं है तो नहीं लिखेंगे उसके बाद ring को लिखेंगे इसमें ring नहीं है तो नहीं लिखेंगे फिर इसके बाद number of carbon को लिखेंगे इस chain में 5 carbon है और 5 carbon को paint लिखते हैं फिर इसके बाद triple bond, double bond, single bond का नाम लिखेंगे इसमें double bond भी आया है, triple bond भी आया है और single bond भी आया है अभी हमने देखा कि double bond, triple bond के साथ अगर single bond आ जाये तो हमें single bond का नाम नहीं लिखना होता है सिर्फ और सिर्फ डबल bond और triple bond का नाम लिखना होता है और हमने देखा कि double bond और triple bond एकी और गयनी compound में आ जाये तो सबसे पहले double bond का नाम लिखेंगे फिर इसके बाद triple bond का नाम लिखेंगे हम इस side से numbering कर रहे हैं और एक number पे double bond आया है एक number पे double bond आया है और double bond को A लिखते हैं हम इस side से numbering कर रहे हैं और 3 number पे triple bond आया है और triple bond को A लिखते हैं इस वाले word का last वाला letter cut कर देंगे फिर उसके बाद functional group को लिखेंगे इसमें functional group नहीं दिया है तो नहीं लिखेंगे यानि कि इस organic compound का नाम आ जाएगा paint 1 in 3 iron कुछ और example लेते हैं और अच्छे से समझते हैं Example number 3 हमारे पास कुछ इस तरीके का दिया हुआ है CH3 CH double bond CH CH double bond CH2 हमें सबसे पहले सबसे लंबी carbon की chain चुनना होता है सबसे लंबी carbon की chain चुनने के बाद हमें उसका numbering करना होता है अगर हम इस side से numbering कर रहे हैं तो 1,2,3,4 and 5 अगर हम इस side से numbering कर रहे हैं तो 1,2,3,4 and 5 जब हम इस साइट से जा रहे हैं तो दो नमबर पर और चार नमबर पर डबल बॉंड आया है जब हम इस साइट से आ रहे हैं तो एक नमबर पर और तीन नमबर पर डबल बॉंड आया है तो किस साइट से कम नमबर आ रहा है इस साइट से यानि कि हम numbering इस side से करेंगे न कि इस side से कभी confusion हो तो इन number को जोड़ लिया करो तो किस side से कम number आ रहा है इस side से यानि कि हम numbering इस side से करेंगे न कि इस side से हमने सबसे लंबी carbon की chain select कर लिया हमने numbering भी decide कर लिया कि किस side से numbering करेंगे तीसरा point है format लिखेंगे कैसे तो नहीं लिखेंगे फिर उसके बाद ring को लिखेंगे इसमें ring नहीं है तो नहीं लिखेंगे फिर उसके बाद number 1 कारबन को लिखेंगे इस chain में 5 कारबन है और 5 कारबन को pent लिखते हैं लेकिन एची ध्यान देना कि जब हम alkin और alkin का note point पढ़ रहे थे तो उस समय हमने देखा था कि अगर double bond या triple bond दो या दो से अधिक बार आ जाए तो उसका नाम pent न लिखकर pent लिखेंगे hex न लिखकर hex लिखेंगे तो यानि किसका नाम आएगा pent क्योंकि यहाँ पर दो बार double bond आया है फिर इसके बाद double bond triple bond का नाम लिखेंगे यहाँ पर single bond भी आया है और double bond भी आया है तो अभी हमने देखा कि अगर double bond के साथ single bond आ जाए तो हमें single bond का नाम नहीं लिखना होता है और यहाँ पर double bond दो बार आया है किसमे कितने position पर है हम इस side से numbering कर रहे हैं one और three और double bond दो बार है तो die लिखेंगे फिर इसके बाद double bond का नाम यानि कि in फिर इसके बाद functional group इसमें functional group नहीं है तो नहीं लिखेंगे यानि कि इसका नाम आ जाएगा penta one कॉमा three die in कुछ और example लेते हैं और अच्छे से समझते हैं चौथा example हमारे पास कुछ इस तरीके का दिया हुआ है ch3 ch double bond ch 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 ch3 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 हमें सबसे पहले सबसे लंबी carbon की chain चुनना होता है सबसे लंबी carbon की chain चुनने के बाद जो बच जाता है वो बन जाता है ब्रांच यानि कि यहां पर एक ब्रांच है और उसका नाम निथाईल है सबसे लंबी carbon की chain चुनने के बाद हमें numbering करना होता है अगर हम इस side से numbering कर रहे हैं तो one two three four and five अगर हम इस side से numbering कर रहे हैं तो one two three four and five लेकिन numbering इस प्रकार से करना होता है कि सबसे ज़्यादा preference functional group को देंगे फिर उससे कम triple one double one को फिर उससे कम branch को देना होता है इस organic compound में double one भी आया है और branch भी आई है यानि कि हम double one को ज़्यादा preference देंगे as compared to branch को तो जब हम इस side से जा रहे हैं तो double one दो number पे आया है और जब हम इस side से आ रहे हैं तो double one तीन number पे आया है यानि कि कम number इस side से आ रहा है यानि कि हम numbering इस side से करेंगे न कि इस side से करेंगे हमने सबसे लंबी carbon की chain चुन लिया हमने यह भी decide कर लिया कि कि side से numbering करेंगे तीसरा point है format लिखेंगे कैसे तो सबसे पहले branch को लिखना होता है, इस organic compound में एक branch है और हम numbering इस side से कर रहे हैं, तो जब हम इस side से जा रहे हैं तो branch कितने number पे आ रहा है, चार number पे यानि कि 4 निथाई, उसके बाद इसमें branch नहीं है, हमने branch का नाम लिख लिया, फिर इसके बाद ring को लिखेंगे, इसमें ring न उस chain में 5 carbon है, और 5 carbon को pen लिखते हैं, फिर इसके बाद triple bond, double bond, single bond का नाम लिखेंगे, यानि कि जब हम इस side से जा रहे हैं, तो दो number पे double bond आ रहा है, और double bond को इन लिखते हैं, और single bond को नहीं लिखेंगे, जैसा कि हमने इसले example में देखा, जब भी double bond के साथ single bond आ जाए, तो single bond को नहीं लिखना होता है, फिर इसके बाद functional group को लिखेंगे, इसमें functional group नहीं है, तो नहीं लिखेंगे, यानि कि इस organic compound का IUPAC नेम आ जाएगा, four methyl pent to in, कुछ और example लेते हैं, और अच्छे से समझते हैं, एक चीज़ ध्यान देना कि जब भी आपको किसी भी organic compound का IUPAC नाम तो आपको हमेशा इसी sequence को follow करना होता है, दूसरा चीज, मैं यहाँ पर बार बार numbering करके बता रहा हूँ कि किस side से numbering करना है, मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि यह बहुती basic वीडियो है, अगर आपकी command अच्छी है तो आपको numbering बार बार लिखने की ज़रूत नहीं है, आप direct उसका IUPAC नाम लिखिए, example number 5 हमारे पास कुछ इस तरीके का दिया हुआ है, CH3, C triple bond, C, CH, NO2, CH double bond, CH2, हमें इसका IUPAC नाम लिखना है, तो IUPAC नाम लिखने के लिए सबसे पहले सबसे लंबी carbon की chain चुनेंगे, सबसे लंबी carbon की chain चुनने के बाद जो बच जाता है वो बन जाता है branch, यानि कि यहाँ पर एक branch है और उस branch का नाम है nitro, सबसे लंबी carbon की chain चुनने के बाद हमें उसका numbering करना होता है, अगर हम इस side से numbering कर रहे हैं तो 1, 2, 3, 4, 5, and 6, अगर हम इस side से numbering कर रहे हैं तो 1, 2, 3, 4, 5, and 6, लेकिन numbering इस प्रकार से करना होता है कि सबसे जादा preference functional group को, फिर उससे कम triple bond, double bond को, फिर उससे कम branch को, यहाँ पर triple bond भी आया है, double bond भी आया है, और branch भी आईए, यानि कि triple bond, double bond को ज्यादा preference देंगे as compared to branch से, तो जब हम इस side से जा रहे हैं तो triple bond दो number पे आया है और जब हम इस side से आ रहे हैं तो double bond एक number पे आया branch की तो बाती नहीं करेंगे क्योंकि अभी हमने देखा कि जब भी triple bond double bond आ जाये तो ज़्यादा preference double bond triple bond को देंगे as compared to branch से तो जब हम alkin और alkin का note point देख रहे थे तो उस समय हमने देखा था कि अगर numbering करते समय double bond पहले आये तो double bond को पहले preference देंगे अगर numbering करते समय triple bond पहले आये तो triple bond को पहले preference देंगे यहाँ पर double bond पहले आ रहा है यानि कि हम इस side से numbering करेंगे न कि इस side से हमने सबसे लंबी chain select कर लिया हमने numbering भी decide कर लिया कि किस side से numbering करेंगे तिसरा point आता है format का लिखेंगे कैसे तो सबसे पहले branch को लिखेंगे और यहाँ पर एक branch है और हमारी numbering उपर वाली सही है यानि कि हम इस side से numbering कर रहे हैं जब हम इस side से numbering कर रहे हैं तो branch 3 number प्यार आया है और सबसे पहले branch को लिखेंगे. तो 3, Nitro, branch खतम, उसके बाद ring को लिखेंगे, इसमें ring नहीं है तो नहीं लिखेंगे. फिर उसके बाद number of carbon, हमने जो chain select किया है उसमें कितने carbon है, 6 और 6 carbon को hex बोलते हैं. फिर उसके बाद triple bond, double bond का नाम इसमें triple bond भी आया है, double bond भी आया है. यानि कि हम सबसे पहले double bond को लिखेंगे, फिर उसके बाद triple bond को लिखेंगे. हम इस side से आ रहे हैं तो एक number पे double bond आया है और double bond को in लिखते हैं. हम इस साइट से आ रहे हैं तो चार नंबर पे ट्रिपल वाण्ड आया है और ट्रिपल वाण्ड को आयन लिखते हैं इस वाले वर्ड का लास्ट वाला लेटर कट कर दें फिर उसके बाद FUNCTIONAL GROP को लिखेंगे इसमें FUNCTIONAL GROP नहीं दिया है तो नहीं लिखेंगे यानि किस organic compound का IUPAC नाम आ जायेगा 3-nitro-hex-1-in-4-iron तो I hope आपको समझ में आया होगा कि किस तरीके से alkyne और alkyne का IUPAC naming करते हैं मैं आपको यहाँ पर कुछ practice question दे दे रहा हूँ वीडियो की comment box में comment करके बताना कि उसका IUPAC नाम क्या होगा और आपको वीडियो कैसा लगा वो भी वीडियो के comment box में comment करके जरूर बताना